नमस्ति किसान भाईयो आज बात करंगे विड स्मास के बारे में जो बेस्ट आगरोलाइप लिमिटेड कमपनी का एक खरप वतर नाशे का जिसका इस्तमाल किसान भाई चोड़ी पत्तियों को मारने के लिए कपास की फसल में इसका इस्तमाल किया जाता है इससे इस्तमाल करने के बाद जितने भी चोड़ी पत्तियों की अपनी फसल में कपास की ओपर भाई तरह से नियंत्रन होगी और हमारे फसल पूरी तरह से सुरोक्षित रहेगी बात करती इसका इस्तमाल कब करना है टेक्निकल के है डोज कितना है किमत कितना है पूरी जन करे आगी चलके टेक्निकल महिस में पायरित है बैक सोडियम 10 परतिशे जो आपको यह सिपोमी मिलता है इसका इस्तमाल सिर्फ कपास की फसल में करे इसके इस्तमाल से जितनी भी चोड़ी पत्य वाली घास होगी हमारी फसल में 2-4 पत्यों पर होगी तो वो अच्छी तरह जड़ से मर जाएंगी इसका इस्तमाल हमारी फसल पर घास आने के बाद इस्तमाल करना है इस्तमाल करने के बाद 12 दिनों में आपकी पूरी जड़ से जितनी भी वोगी चोड़ी पतिवाली गास वो खतम हो जाएगी डोज की बात करें तो 300 मिली प्रतियकड का डोज है 250 मिली का प्रतियक आता है 800 रुपे तक लगभग और 500 मिली का प्रतियक आपको मार्केड में 1400 तक मिल जाएगा इसका इस्तमाल करने के बात जितनी भी जैसे की इसमें बत्वा, सावा, मोथा, गाजद्र घास, बड़ी दुदी, चोटी चड़िया घास, मकड़ा घास के ना जो भी चोड़ी पतिवाली घास होते हैं जितनी भी ओ जड़ से मार देता है हम इसके साथ आदा मा कमपनी का एजल यानिके क्यूजालो फ़ाप क्यों प्रपक्यूलो जोप मिलाए तो आपकी जितनी भी कपास की फसल में सकड़ी पतिए होगी ओवी जड़ से मर जाएंगे इसके साथ कोई भी आप क्यूजालो फ़ाप लीजिए कपास की फसल में और विडमास के साथ बहुत अच्छा रिजल्ट देगा आपको छड़काव करते समय मिट्टी में अच्छी नहीं होनी चाहिए बारिश की संभावना तो जरूर स्टिकर यूज करे रेंफास ने इसक छड़काव करने के बाद कम से कम दो दिन में पूरी घास पिली पर जाएगी और आटवे दसवे दिन में पूरी जड़ से मर जाएंगे हवा तेदी से होगी तो स्प्रे मत किजिए ज्यादा हवा में या ज्यादा वरेश में इसके साथ कोई भी एजल का हिट्विड मिला कर स्प्रे कर सकते हो धन्यवाद आप जे किसन चानल पर नहीं हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरू किजिए जय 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 किसन